गुरूगराम में हुई पांच रेप और छेडगानी की वारदातों ने प्रदेश को हिला कर रख दिया है। सरकार की कारशलिकों को कोशते हुए सरकार को कानून और व्यवस्था के मामले में फेल करार दिया है। ऐसे में सुभे के स्वास्ते मंत्री अनिल विज ने सरकार का बचाव करते हुए उल्टे विपक्ष की ही गेराबंदी कर दी। विज ने कहा कि प्रदेश में कानून और व्यवस्था पर पूरी निगाह रखी जाती है जहां कहां भी वार्दात होती है उस पर तुरंट कारवाई भी होती है प्रदेश में कानून और व्यवस्था पूरी तरह दिरुस्त है वही स्वास्त्यमंत्री ने अपने चीरपरीची तंदाज में कॉंग्रेस पर एक बार फिर निशाना साधा उन्होंने रोतक में हुए तवर और किरन चौधरी के महासमेलन पर तंजिकस्ते हुए कहा कि इन दोनों ने हुड़ा को समेलन से दूर रखा इससे पता चलता है कि कॉंग्रेस एक पार्टी नहीं बल्कि अलगलग धड़ों में बटा हुआ कुनबा है कॉंग्रेस के प्रदेश मुख्या अशोक तवर और विपक्ष की लीडर किरन चौधरी द्वारा रोतक में किये जा रहे महासमेलन और हुड़ा को कारेकरम का निमंतरन ना होने पर भी विजने चुटकी लेते हुए कहा कि ये कोई पार्टी नहीं बल्कि धड़े काम कर रह हैं ये कॉंग्रेस के नहीं बल्कि धड़ों के कारेकरम होते हैं रफेल डील पर भाटपा सरकार को घेरने का प्रयास कर रहे कॉंग्रेस के युवराज राहूल गांदी पर भी विजने निशाना साते हुए कहा कि राहूल गांदी को खोया हुआ व्यक्ति कहकर उन पर ये कॉंग्रेस के कारेकरम नहीं होते हैं धड़ों के होते हैं हुड़ा धड़े का शुर्जय वाला धड़े का तमर धड़े का ये धड़े बाज हैं सारे के सारे